नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है MD2 reader publication. तो दोस्तों काफ़ी दिन हो गए EWS AGE RELAXATION को लेकर मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, तो आज कुछ एक अपडेट इसको लेकर आ रही है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे EWS AGE RELAXATION को लेकर। देखिए दोस्तों, आप सभी जानते हैं दिल्ली के अंदर इलेक्शन है और वहाँ पर जो है भारतीय जनता पार्टी के चुनाव प्रचार के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर काफ़ी जोर शोर से वहाँ पर काम कर रहे हैं। तो दिल्ली के ही अंदर एक जो युवाओं का ग्रुप है जो EWS AGE RELAXATION को लेकर लगातार मेहनत कर रहे हैं, लगातार मेहनत कर रहे हैं, वो आज माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी से मिले। तो वहाँ पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने क्या कहा, पॉजिटिव रिस्पॉन्स है और अब आगे की क्या रणनीति है, मेरे पास पूरा एक ऑडियो क्लिप है, वो इस वीडियो में आपको सुना देता हूँ कि मनोहर लाल खट्टर जी ने आज EWS AGE RELAXATION को लेकर क्या कहा और पॉजिटिव न्यूज़ है। मैं तो कहूँगा रुकिए मत, अभी आपका सत्रह फरवरी को विधानसभा सत्र है, उससे पहले आप थोड़ा सा जोर लगा दीजिए, क्योंकि अब अगर कोई चर्चा भी अगर विधानसभा में होनी है तो उसको लेकर भी प्रपोजल पहले विधानसभा स्पीकर को भेजा जा रहा है। तो अभी अपना प्रपोजल वहाँ पर आप भिजवा लीजिए, जिससे EWS AGE RELAXATION को लेकर वहाँ पर क्वेश्चनिंग हरियाणा सरकार से हो, जिससे सरकार पर प्रेशर बने और आपको जो एज रिलैक्सेशन मिलने के चांसेस बढ़ जाएँ। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं ये कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने सभी विधायकों को, दोस्तों बिल्कुल लास्ट टाइम चल रहा है, सभी से रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँ, अगर आप एज रिलैक्सेशन चाहते हैं सभी भाई अपने विधायकों को ज्ञापन दें, उसकी वीडियो क्लिपिंग करें, फोटोज़ लें, मेरा व्हाट्सअप नंबर चैनल के अबाउट सेक्शन में उस पर भेज दें, मैं रेगुलर उसको लेकर वीडियो बनाता रहूँगा। तो आज जो ऑडियो क्लिप है वो मैं आपको इसमें सुना देता हूँ, ये देखिए बड़े ध्यान से सुनिएगा, पाँच मिनट के आसपास की ऑडियो है, इसको पूरे ध्यान से आपको सुनना है।
राम राम सारे भाइयों ने। आज भाई दो तीन बात करनी थी। एक एक तो बात थी कि आज सीएम साहब से मुलाकात होगी दिल्ली में। और प्रोफेसर संपत सिंह है ना जो इधर सेक्टर पंद्रह में पहले जो मंत्री थे और बीजेपी पार्टी में है, उन्होंने मुलाकात करवाई है, उन्होंने अपना सारा मैटर रखा है। तो सीएम साहब ने सारा मैटर अच्छे तरीके से सुना भाई दिल्ली में आज। और सीएम साहब ने कोई सचिवालय के अंदर आईएएस है, उनका कोई अच्छी पोस्ट पे है इस टाइम पे सरकार में और उनका क्लोज भी है। तो सारा मैटर सुन के कहा कि उनके पास में सारा आप ये भेजो, फ़ोन नंबर दिए, उनके बात कराई। अच्छा, दूसरा ये कहा कि वो इस पे सारा डिटेल करके और वो मेरे को मतलब आठ नौ तारीख मान लो, जब भी इनकी और उनके मुलाकात होएगी दिल्ली इलेक्शन के बाद, वो मेरे को सारा बता देंगे और उसके बाद में मैं इस पे कोई स्टेप ले लूँगा। तो बहुत ही बढ़िया भाई बात है, क्योंकि दो बार रिजेक्ट कर दी थी सीएम ने फाइल, क्योंकि उसने पर्सनल तौर पे कोई अपनी साथ कोई लगाव तो है नहीं और अपने लिए किसी ने कोई इतना स्टेप लिया नहीं कभी सीएम साहब के आगे अपनी बात धरते और नु कहते भैया करनी है। आज पूरे साफ तरीके से संपत सिंह ने कहा कि भाई इन शॉर्ट में ऐसी बात है और डिटेल में ये बात है, सारी सुन के तो उन्होंने अपना वो जो आईएएस बता रहा हूँ ना, उनके साथ में संपर्क करा दिया। दूसरा भाई उसके पास में तकरीबन बीस पच्चीस दिन से उसको जाने की कोई लोड़ नहीं है। आप अगर उनके जाके उनसे पूछा भी ना कि क्या रहा, बीस पच्चीस दिन बाद में हो सके तो संपत सिंह को ले जाएंगे साथ, नहीं गए तो इनके थ्रू उनके अपॉइंटमेंट लेके चल जाएंगे। तो ये मानो कि एक स्टेप और आगे बढ़ गया आज आपा। और ये तो छूट तो मिलेगी भाई, सौ परसेंट मिलेगी, क्योंकि बेदी ने भी ये कहा था कि सरकार पे दबाव है। उस टाइम पे हम सारे थे भाई उधर। सरकार पे दबाव होने का मतलब ये होता है कि भाई ये सरकार के नोटिस में है चीज़ और इसको करेगी सरकार, बस वो टाइम का हेर फेर हो रहा है। तो ज़्यादा टाइम लगे तो अपना तो कोई बेनिफिट है को नहीं, इसलिए अपनी तो कोशिश जल्दी की है और जल्दी भी हो जाएगा। तो अभी मैं जाऊंगा, संपत सिंह तो दिल्ली हैं अभी, दो तीन दिन और रुकेंगे। जब वो वापस यहाँ से अभी आ जाएंगे हिसार में तो आ जाऊंगा आज, और वो आएंगे पर तीन दिन बाद, तो उनकी कोठी पे दोबारा से बात करेंगे कि आगे हमें क्या करना है, क्योंकि वो मंत्री रह चुके हैं यार, शायद वो मिनिस्टर थे हरियाणा के 82 में, 1982 में, तो उनकी सारी एक डिटेल बहुत ज्ञान है भाई उनमें। तो एक स्टेप और आगे बढ़ गए भाई आप आज। और यो सिर्फ और सिर्फ यो इस कारण बढ़े हैं क्योंकि अपन ने पीछे जो इसके ऊपर इतना टाइम लगाया है एक एक भाई ने, कोई भी भाई हो चाहे नाम बताने की लोड़े को नहीं, तो उनकी मेहनत की वजह से आज सरकार के पास अपना मुद्दा है। कोई नई चीज़ नहीं है कि जो बताएं किसी को और वो समझे। तो ये तो सीएम ही था भाई जिसने समझना नहीं था, ना मिला था अच्छे तरीके से इलेक्शन के बाद, तो वो अब मिले हैं, समझे हैं। और जब भी फ्री होंगे और अपना अच्छे कर्म होंगे भाई, तो जैसे ही वो आईएएस बात रखेंगे ना तो बढ़िया रिस्पॉन्स मिल जाएगा। कोई नई बात तो है को नहीं कि भाई कोई नया बिल लाना है एंड बैंड, कोई मामला घना वो को नहीं। अगर देखा जाए तो अपनी सपोर्ट अगर है तो सीएम तक कोई अप्रोच है तो, और नहीं तो बहुत बड़ी बात है यार, बीस पच्चीस साल भी ना दें अगर खुद तो कोई जागर नहीं भाई, सीएम हो चाहे मंत्री, वो तो किसी के थ्रू ना थ्रू जगाना ही पड़ा है। दूसरा भाई एक राहुल है भाई, राहुल चौहान, उनके पास में उसकी कॉल आई थी डबवाली से, अमित शाह आगे मिलने की, तो उन्होंने भाई मेरा नंबर दे दिया क्योंकि वो फरीदाबाद है भाई। हाँ, फिर मेरा संपर्क हुआ था, तो वो आठ तारीख को हिसार में आएंगे, अमित शाह आगे मिलने हैं, और उनसे भी वो भी अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं इस बात को, खुद कॉल कर रहे हैं ना कोई विधायक, तो इसका मतलब है कि वो अपने साथ दिल से लग रहे हैं, नहीं तो विधायक अगर खुद कॉल करे तो यार कौन करता है सरकार में। तो नौ तारीख आठ तारीख को वो मिल जाएंगे भाई दो। और तीसरा भाई भूल गया मैं बात, तो तीसरी क्या थी, बाकी यही थी मेन तो।
और बाकी आप वेट तो करना है अपने बीस एक दिन, पच्चीस दिन का, फिर आप चलेंगे। चार पाँच भाई, चार पाँच भाई सिर्फ़ बेदी के पास चलेंगे और जो आई है उनके पास चलेंगे। और अब अपने पास कहने के लिए एक बात हो चुकी है भाई किसी के पास भी कि सीएम साहब से मुलाकात हुई है दिल्ली में और सीएम साहब ने ये ये बोला है और ऐसे ऐसे इसको मतलब भाई डिटेल करके और मुझे रिपोर्ट करो। तो मतलब ये है कि बात अपने पास एक पॉइंट हो गया बोलने का। पहले आप कहते थे धनखड़ ने कह दिया, उसने कह दिया, अब अपने पास एक अच्छा स्टैंड हो चुका है भाई। और मेरे पास में 2015 के वो नोटिफिकेशन थे जो सरकार के चीफ सेक्रेटरी ने जारी किए थे 15 में, उसमें अपने एसबीसी और ईबीपीजी को पाँच साल की छूट दी थी HPSC में, HSSC में और एक और बोर्ड में, तीनों बोर्ड के। वही आज प्रोफेसर संपत सिंह के व्हाट्सएप से उधर गए हैं सचिवालय में जो आईएएस है उनके पास। तो एक बहुत ही बढ़िया मैटर गया है, बढ़िया अच्छा डाटा सारा। ठीक है भाई, लंबी हो गई रिकॉर्डिंग ज़्यादा, साढ़े पाँच मिनट की।
तो दोस्तों ये आपने सुना आज का पूरा मैटर क्या रहा है। आपका मैटर ऐसा नहीं है कि भी पीछे चला हुआ है, जिस जिस प्रकार से आप सभी मेहनत कर रहे हैं, ज़्यादा बच्चे तो मेहनत नहीं कर रहे हैं, अगर स्ट्रेंथ इसमें हो जाती तो और बढ़िया मज़ा आएगा। अभी जो कैंडिडेट मेहनत कर रहे हैं उनका सभी इसका ये प्रयास है कि यहाँ तक आपका मैटर पहुँचा है। और दोस्तों अभी विधानसभा सत्र भी है, मैं कहूँगा उससे पहले एक बार और जोर लगा दीजिए, सभी भाई अपने जो आपके विधायक हैं उनको पर्सनली जाकर मिलें, ज्ञापन दें, उनकी फ़ोटो लें, मेरे को भेजें, मैं वीडियो बनाने के लिए हर संभव आपका हेल्प करने के लिए मैं हमेशा तैयार हूँ। और दूसरा दोस्तों ये पूरा सीएम साहब ने बोला है general sir, service branch three chief secretary office सचिवालय में चंडीगढ़ सेक्टर एक में आपका काम वहाँ से होगा, वहीं से लेटर जारी होगा। जो उस टाइम पे ईबीपीजी एज रिलैक्सेशन को लेकर, एसबीसी एज रिलैक्सेशन को लेकर लेटर जारी हुए थे, कुछ एक ऐसा ही लेटर आपका इस बार भी जारी होगा, जिससे आपको पाँच साल की छूट मिलेगी या तीन साल की एज रिलैक्सेशन मिल सकती है। अब सबसे बड़ा सवाल ये कि भाई इस बार की HARYANA POLICE की भर्ती में मिल पाएगी या नहीं। देखिए एज रिलैक्सेशन तो मिलनी है, नो डाउट अबाउट that, अभी नहीं तो छः महीने बाद। लेकिन चक्कर है कि भाई अगर इसी भर्ती के अंदर मिलती है तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, अगर इसमें नहीं मिलती है तो फिर चीज़ें थोड़ा सा टफ और डिफ़िकल्ट आपके लिए होती चली जाती हैं। तो अगर आप चाहते हैं इसी भर्ती में मिले तो आपको सत्तर से पहले थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो अपडेट आ रही है यही आ रही है कि भाई मार्च पंद्रह मार्च के बाद आपका HARYANA POLICE का जो एग्ज़ाम है वो कभी भी हो सकता है। ऐसी कुछ डिटेल्स और अपडेट यहाँ पर निकल कर सामने आ रही है। तो दोस्तों कई दिन हो गए थे आपका EWS AGE RELAXATION को लेकर वीडियो बनाए हुए। ये वीडियो आज जो अपडेट आई थी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से मिलने के बाद मैंने आपको पूरी रिकॉर्डिंग और जो पूरी ऑडियो है वो मैंने सुनाई। तो यही अपडेट मेरे पास आज की EWS AGE RELAXATION को लेकर आई थी। इसके अलावा अगर कोई हेल्प आपको मेरी इस मैटर के लिए चाहिए तो चैनल के अबाउट सेक्शन मेरा व्हाट्सअप नंबर, आप वहां पर भी जो मेरे को मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक आपके और डाउट रहते हैं कि भाई सर हमारा group D waiting, group D waiting का दोस्तों जो डीजी पुलिस का डाटा है वो जारी हो चुका, बहुत जल्द आपकी ग्रुप डी वेटिंग क्लियर हो जाएगी। जेई रिजल्ट को लेकर अभी थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। जहाँ तक आप कहते हैं कि सर आप अपना आइडिया बताइए, तो मेरे हिसाब से 10 फरवरी 15 फरवरी तक आपका तीन में से एक रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। एसबीसी के भी कुछ एक रिजल्ट अब जारी होने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों उसके अलावा एक और आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि भी हमारे चैनल ने जो हरियाणा जीके की जो सीरीज चला रखी चौदह पार्ट उसके आ चुके हैं, आप उन्हें भी वीडियोज़ को प्यार दीजिए, सपोर्ट दीजिए, वीडियो को लाइक करके आगे शेयर कीजिए, तभी आप लोग जब हेल्प देंगे तभी चीज़ें अच्छी हो पाएंगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader publication. Thank you very much.